थंबनेल देख के आपको आइडिया लग गया होगा कि यहाँ पे आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है, क्योंकि Technical Star से रविंदर सर हैं और आज आपको बताएंगे यहाँ पे eKyc activation के बारे में। अगर आप एक रिटेलर हैं तो यहाँ पे eKyc activation के लिए कौन सा Fingerprint Device लें उसके बारे में भी हमने काफ़ी डिटेल में बात किया है। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है, तो इसलिए वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए और हम जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं।
हेलो, कैसे हैं हिमांशु जी?
बढ़िया है सर, आप बताइए कैसे हैं?
हम ठीक हैं, आप सुनाइए कैसे हैं आप?
सर हमारे पास काफ़ी ज़्यादा सवाल आ रहे थे eKyc activation से रिलेटेड, तो हमने सोचा आपसे बातचीत किया जाए इसके बारे में।
हाँ बताएं, मैं कैस किस प्रकार से जानकारी दूं आपको eKyc activation के बारे में?
सर सबसे पहले आप अपना Introduction दे दीजिए, क्योंकि काफ़ी लोग अभी आपके बारे में नहीं जानते होंगे।
हाँ, मेरा नाम है रविंदर और मैं यूट्यूब पर Technical Star नाम से एक यूट्यूब चैनल चलाता हूँ, रिटेलरों के लिए भी और कस्टमरों के लिए भी मैं इन्फॉर्मेशन देता हूँ वीडियो बना के।
तो सर आप आज की वीडियो में हम पूरा eKyc process के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे सब जो डिजिटल प्रोसेस पहले था वो अब eKyc हो चुका है, जैसा कि आपने बहुत सारी वीडियोस भी बना रखे हैं उसके ऊपर।
जी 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 जी।
तो यहाँ पे हमें eKyc के बारे में थोड़ा बताइए आप, जो लोग अभी इसके बारे में कुछ नहीं जानते हैं तो इसके बारे में अभी आप बताइए पूरा शुरू से।
जी जी हिमांशु जी, मैं बताता हूँ eKyc activation. दरअसल ये शुरुआती दौर में eKyc activation चालू हुए थे, लेकिन हुआ क्या है कि eKyc activation बंद हो गए, उनके बाद आए लाइव एक्टिवेशन जो फ़िलहाल में अभी चल रहे हैं। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि eKyc activation अभी फ़िलहाल में अभी कुछ ही जगह ऐसी है जहां पर कुछ रिटेलरों को ये सर्विसें दी गई है। ये एयरटेल के अंदर ये सर्विसें मात्र मात्र जो एयरटेल के स्टोर हैं Sim रिप्लेसमेंट करने के लिए वहाँ पर दी गई हैं eKyc। अभी तक ये पूरी तरीके से यहाँ पर रिटेलरों को ये सर्विसें नहीं दी गई हैं। कुछ ही जगह ऐसी है जहाँ पर रिटेलरों को ये सर्विसें दी गई हैं और तो आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर पूरी ऑल इंडिया के अंदर eKyc activation यानी कि eKyc start हो जाएगा।
जी तो यहाँ पे सर जैसे जियो ने तो चालू कर दिया अपना eKyc activation वाला प्रोसेस।
जी जी जी।
हाँ, तो यहाँ पे काफ़ी लोगों का ये सवाल है कि airtel और वी में ये चीज़ें कब चालू होंगी?
आ, मैं आपको बता दूं हिमांशु जी, एयरटेल के अंदर ये न, यदि कोई कस्टमर अपना एयरटेल का Sim रिप्लेसमेंट कराने के लिए नज़दीकी एयरटेल स्टोर जाते हैं तो वहां पर eKyc activation के जरिए उनकी Sim रिप्लेसमेंट की जाएगी। जैसे कि वहां पर कस्टमर का लाइव फ़ोटो भी लिया जाएगा और उनके डॉक्यूमेंट के फ़ोटो भी क्लिक किए जाएंगे और साथ के साथ उनको biometric के जरिए eKyc process पूरा कंप्लीट करने के बाद उनको Sim रिप्लेसमेंट की जा रही है। और कुछ जगह ऐसी है जहाँ पर जियो के अंदर eKyc process आ चुका है और वो अभी कुछ ही गिने चुने रिटेलरों को दिया गया है जियो के अंदर, और एयरटेल में सभी स्टोरों पे ये सर्विसें उपलब्ध हो चुकी हैं, स्टार्ट हो चुकी हैं। लेकिन दोस्तों ट्रायल बेस पे अभी इसको चलाया जा रहा है। कुछ ही यानी कि महीने या डेढ़ महीने के अंदर अंदर ये सभी रिटेलरों के पास ये सर्विसें उपलब्ध हो जाएंगी।
जी तो यहाँ पे जैसे काफ़ी लोगों का यही सवाल था कि मतलब एयरटेल और वी कब से चालू करने वाले हैं, तो यहाँ पे ये बताइए कि कस्टमर को यहाँ पे क्या तकलीफ़ होने वाला है <laughs> डिजिटल केवाईसी और eKyc में।
जी। हाँ, यहाँ पर दिक्कत मैम आपको बताऊँ हिमांशु जी, दरअसल होता क्या था कि शुरुआती दौर में जब eKyc process आया तो यहाँ पर कुछ ऐसे अ, उनको दिक्कत आती थी, ऐसे कस्टमर जो मजदूर लोग होते थे, जो ज़्यादातर काम करते थे हाथों से, जैसे ईंट गारा का काम करते थे या खेतों में काम करते थे, तो उनके जो हाथों की जो निशान होते हैं, जो फिंगर होती है, उनके निशान मिट जाते थे। तो वहाँ पर उन लोगों को जो है सिम लेने में दिक्कत होती, क्योंकि मैं भी एक रिटेलर हूँ, तो यहाँ पर कस्टमर के हाथ को बार-बार जो है साफ़ कराना, पानी से धुलवाना, तो यहाँ पर जो है उनका फिंगर जो है नहीं ले पाती थी जो हमारी डिवाइस होती है morpho की, mantra की, सुकेम की। तो दोस्त यहाँ पर जो है ना काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती थी। तो यहाँ पर इसको चेंज करके कंपनी की तरफ से नया अपडेट आया जिसको लाइव एक्टिवेशन कहा गया। लेकिन अब यहाँ पर दिक्कत यह है कि यदि इस प्रकार से प्रोसेस आता है तो यहाँ पर कुछ ऐसे कस्टमर हैं जो सिम नहीं ले पाएंगे, उनको अपने फ्रेंड के नाम पर या किसी अपने गार्जियन जो उनके फैमिली मेम्बर के नाम पर उनको सिम लेना पड़ता है। तो ये कारण होता है कि जो कि जैसे सीमेंट में काम करते हैं कुछ लोग, तो उनके हाथों के जो निशान है, ये प्रॉब्लम आती है, ये अंतर है। अब लाइव में क्या था कि बस डायरेक्ट फ़ोटो क्लिक करो, उसकी कस्टमर की फ़ोटो क्लिक करनी होती थी और डॉक्यूमेंट की फ़ोटो क्लिक करनी होती थी, और यहाँ पर उनका एड्रेस भर के कस्टमर को सिम दे दी जाती थी। तो ये अंतर है कि यहाँ पर यदि कोई मजदूर होता है जो काम करते हैं, उनको दिक्कत आती है फिंगर के फिंगर के मामले में।
तो यहाँ पे जैसे मेरा एक सवाल और भी है कि यहाँ पे जैसे eKyc process फिर से वापस आ चुका है, तो क्या इससे अब फ्रॉड हो सकता है?
जी जी। जी।
मतलब जैसे पहले क्या होता था कि हम आईडी कोई दूसरा देता था और किसी दूसरे के नाम पे यहाँ पे सिम कार्ड एक्टिवेट हो जाता था।
हाँ हाँ, मैं आपको बताता हूँ हिमांशु जी, इसमें फ्रॉड होने का कोई चांस नहीं है, क्योंकि जिस बंदे का आधार कार्ड होगा उसी की फिंगर लगाई जाएगी, उसी का लाइव फ़ोटो लिया जाएगा। मैंने सौ निन्यानवे परसेंट केसों में ऐसा देखा है कि यहाँ पर वो यहाँ पर कस्टमर का ही फ़ोटो होगा आधार कार्ड के ऊपर और कस्टमर का ही लाइव फ़ोटो खींचा जाएगा, तो ही वो प्रोसेस आगे बढ़ता है सिम कार्ड चालू करने का, वरना वो प्रोसेस जो है मिसमैच दिखे दिखा देता है, डॉक्यूमेंट और कस्टमर के फ़ोटो को मिसमैच बता देता है। तो यहाँ पर फ्रॉड होने का कोई मतलब ही नहीं है। और साथ के साथ अब eKyc भी इसमें प्लस कर दी गई है, तो यहाँ पर biometric के जरिए फिंगर भी देना होगा, और जो कि फ्रॉड होने के चांसेस उसमें है ही नहीं है। यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर फ्रॉड हो ही नहीं सकता है किसी कस्टमर के साथ, क्योंकि यहाँ पर कस्टमर का फ़ोटो भी लिया जाएगा, वो भी मैच होगा, और साथ के साथ कस्टमर का biometric के जरिए जो है पूरा प्रोसेस कंप्लीट होगा, जिससे कि यहाँ पर चांस नहीं, यहाँ पर कोई चांस ही नहीं है कि फ्रॉड सिम कोई चालू हो सकती है।
तो मतलब यहाँ पे जैसे पहले क्या था कि डिजिटल केवाईसी, मतलब पहले eKyc आया था तो वहाँ पे केवल फिंगरप्रिंट ही स्कैन किया जाता था। फिर डिजिटल केवाईसी आया तो उसमें केवल और केवल यहाँ पे लाइव फ़ोटो खींचे जाते थे, लेकिन फिंगरप्रिंट नहीं लगता था। लेकिन अब जो eKyc आया है यहाँ पे क्या हो रहा है कि फिंगरप्रिंट और यहाँ पे फ़ोटोज़ भी लाइव खींची जा रही हैं।
हाँ, तो क्या ऐसा ही प्रोसेस है ना?
जी जी, यही प्रोसेस है, दोनों प्रोसेस को यहाँ पर मिक्स कर दिया है। लाइव भी होगा, लाइव भी रहेगा और यहाँ पर biometric के जरिए कस्टमर का फिंगर भी इसमें टेका जाएगा। तो यहाँ पर कस्टमर को जो है ये ये बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर कंपनी ने इस प्रोसेस को लेके आए।
तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे रिटेलर के बारे में, क्योंकि रिटेलर भाई काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं और आप भी एक रिटेलर हैं तो आपसे अच्छा कौन बता सकता है। तो यहाँ पे हम eKyc के लिए जैसे काफ़ी लोग अभी काफ़ी ज़्यादा डाउट में हैं कि यहाँ पे कौन सा Fingerprint Device लें eKyc activation के लिए, तो आप कौन सा Fingerprint Device लेने के लिए बोलेंगे?
हाँ, मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पर यदि कोई कस्टमर खाली उनके पास एयरटेल का लापू है तो उनकी Mantra भी उनकी काम कर जाएगी, SecuGen भी काम कर जाएगी और Morpho भी काम कर जाएगी। यहाँ पर देखा जाए तो सबसे सस्ती Mantra ही है, जिसका रेट जो है 2000 से नीचे नीचे है। यदि कोई लेना चाहता है, यदि वो एयरटेल के रिटेलर हैं तो उनको Mantra अच्छी रहेगी। यदि कोई कस्टमर we का है तो उनके लिए भी Mantra अच्छी है, और यदि कोई कस्टमर BSNL का है तो उनके लिए भी Mantra अच्छी है। यदि कोई कस्टमर Jio का है, यानी जियो पोज प्लस का है या जियो पोज लाइट का रिटेलर है, वो एक्टिवेशन MNP करते हैं तो उनके लिए अच्छी रहेगी Morpho, क्योंकि Morpho ऑल इन वन है। Morpho से आप एयरटेल का भी एक्टिवेशन कर सकते हो, वी का भी एक्टिवेशन करते हो कर सकते हो और BSNL का भी एक्टिवेशन कर सकते हो, और यहाँ पर साथ के साथ Jio का भी एक्टिवेशन हो सकता है Morpho डिवाइस से।
तो यहाँ पे जैसे मेरा एक सवाल और है कि जैसे आपने बताया कि यहाँ पे Morpho लेने के लिए, ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पे Mantra का डिवाइस मेरे पास भी पड़ा हुआ है, तो क्या मैं Mantra वाले डिवाइस से यहाँ पे Sim activation नहीं कर सकता हूँ?
जी। जी।
या फिर startek का मेरे पास डिवाइस है तो क्या वो काम करेगा?
आ, नहीं नहीं, वो काम नहीं करेंगे। Jio के लिए दो ही डिवाइस होती हैं, या तो SecuGen है या आपकी Morpho है। दो ही डिवाइस शुरुआती दौर से मैंने यूज की हैं, लेकिन इसमें सबसे अच्छा जो रिस्पॉन्स आया है वो Morpho का आया है। Morpho की सर्विस बहुत बेहतरीन है, क्योंकि यहाँ पर मेरे जितने भी ऐसे पुराने रिटेलर थे जिनकी मदद से मैं मैं जो रिटेलर बना, जिन्होंने मेरी मदद की, तो उन्होंने जो मुझे सलाह दी थी, उन्होंने सलाह दी थी सिर्फ और सिर्फ Morpho की। मैंने बीच में शुरुआती दौर में डिस्ट्रीब्यूटर की तरफ से मुझे SecuGen दी गई थी डिवाइस, लेकिन उसका इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं था जितना अच्छा Morpho डिवाइस का था।
जैसे मैंने क्या किया था कि अपने शॉप के लिए यहाँ पे एक Mantra का डिवाइस परचेज़ किया था, तो मतलब Morpho के बारे में मैंने देखा तो Morpho काफ़ी ज़्यादा महंगा था, उस समय करीब पच्चीस सौ रुपये था।
जी।
अब इस टाइम का मैं प्राइस नहीं देख बता सकता आपको क्योंकि अभी मैंने देखा नहीं है।
मैं बता सकता हूँ, मैं मैंने देखा है सड़सठ सौ कुछ रुपए का उसका प्राइस है।
अच्छा अच्छा, तो यहाँ पे जैसे Mantra का डिवाइस ज़्यादातर सस्ता आता है, है कि नहीं?
जी।
हाँ हाँ, तो मतलब यहाँ पे आप Morpho ही रिकमेंड करेंगे, यही ना?
हाँ जी, हाँ जी। लेकिन देखिए यहाँ पर भी ऐसे रिटेलर है, रिटेलर तो अपना जो पैसा है वो तो धीरे धीरे करके निकाल लेंगे, दो महीने में या तीन महीने में अपना एक्टिवेशन के ज़रिए या पेटीएम की केवाईसी करके अपना पैसा वहाँ से निकाल लेंगे। उसके बाद वो डिवाइस उनके लिए फ्री हो जाएगा।
अब जैसा कि आप एक रिटेलर हैं तो आप ये बताइए कि यहाँ पे क्या आप इस टाइम पे आप Sim activation करेंगे? कंपनी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें बदल रही है समय समय पे, पहले डिजिटल केवाईसी हुआ, अब eKyc हुआ, तो यहाँ पे काफ़ी लोग ऐसे हैं जो यहाँ पे डिवाइस नहीं खरीदना चाहेंगे। तो क्या मतलब आप आप बताइए कि मतलब क्या Sim activation अब भी रिटेलर करेंगे या फिर जो भी प्रमोटर है वो करेंगे या फिर ये काम वो छोड़ देंगे? आपको क्या लगता है ऐसा?
मैं मैं बताता हूँ आपको। देखिए पहले रिटेलर को लेते हैं। रिटेलर भाई ऐसे हैं, जैसे मान लीजिए कोई रिटेलर काम नहीं करेगा तो मार्केट में जो पुराने रिटेलर हैं उनके पास ये सभी सुविधाएं उपलब्ध हैं, लेकिन जो नए रिटेलर हैं, जो लाइव एक्टिवेशन के दौरान रिटेलर बने हैं, उनके पास ये सुविधाएं नहीं हैं। क्योंकि यहाँ पर देखा गया है कि कुछ रिटेलर ऐसे थे जिन्होंने ले लिया था, यानी कि लाइव एक्टिवेशन के दौरान यदि कोई रिटेलर रिटेलर बने हैं नए, तो उन्होंने जैसे कि उनको पेटीएम का केवाईसी करना हुआ या आधार विड्रॉल के जरिए उनको पैसा निकाले हो, तो यहाँ पर रिटेलरों ने जो है या छोटी मशीन ली हो या बड़ी मशीन हो, तो यहाँ पर रिटेलरों ने जो है डिवाइस ले रखी है। लेकिन ये कहना मुश्किल है कि ज़्यादातर रिटेलरों ने सस्ती डिवाइसें खरीदी हैं। यदि उनके पास Morpho है तो अच्छी बात है, वरना उनको यदि काम करना है तो उनको ये परचेज करनी होंगी, वरना वो काम नहीं कर पाएंगे Jio के अंदर। और बात कर मैं आपको बता दूं प्रमोटर के लिए, यदि प्रमोटर मान लीजिए एक एक डिवाइस की कीमत यदि कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा मान लेती है तो उनको पैंतालीस सौ या पाँच हज़ार रुपये की तो पड़ेगी। यदि ऑनलाइन वो सड़सठ सौ कुछ रुपए की है तो पाँच हज़ार पचपन सौ रुपये की तो कंपनी को पड़ेगी पड़ेगी। और यहाँ पर कंपनी उन्हीं प्रमोटरों को रखेगी यदि अपनी तरफ से देती है। यहाँ पर दो सवाल निकल के आते हैं हिमांशु जी, यदि कंपनी अपनी तरफ से देती है तो वो उन प्रमोटरों को ये डिवाइस से देगी जो पुराने हैं और ज़्यादा बेहतरीन काम करते हैं। अब यहाँ पर दूसरा यह है कि कुछ ऐसे प्रमोटर होते हैं कि जो नए हैं और कम काम करते हैं, तो ऐसे प्रमोटरों की यहाँ पर छुट्टी हो जाएगी कि यहाँ पर जो काम कम करते हैं, जिनका रिस्पॉन्स अच्छा नहीं है मार्केट के अंदर। और मैं आपको बता दूं, यदि कंपनी अपनी तरफ से नहीं देती है तो यहाँ पर एक प्रमोटर की ज़्यादा से ज़्यादा हाईएस्ट सैलरी जो मैं बता दूं, जैसे सिटी को छोड़कर यहाँ पर ज़्यादातर तो जहाँ पर विलेज के अंदर जहाँ पर जहाँ पर प्रमोटर ज़्यादा हैं, तो वहाँ पर मैं आपको बता दूं, यदि प्रमोटर को खुद से लेनी हो तो प्रमोटर की सैलरी ग्यारह बारह हज़ार रुपये है, वो सड़सठ सौ रुपये की डिवाइस क्यों खरीदेगा? तो वो अच्छा सोचेगा कि मैं सड़सठ सौ रुपये यहाँ लगाऊंगा, इतना तो मैं कहीं जाकर और जॉब कर लूँगा इतने रुपये में। तो यहाँ पर जो है यदि कंपनी अपनी तरफ से डिवाइस नहीं देगी तो प्रमोटर जो है, मैं आपको बताऊँ, साठ परसेंट जो प्रमोटर हैं वो अपना काम छोड़ देंगे।
जैसे मेरा सवाल यही था कि यहाँ पे जैसे मान लीजिए कोई retailer Mantra M F S hundred वाला डिवाइस चला रहा है, तो यहाँ पे अब Sim activation के लिए उसे Morpho का डिवाइस लेना पड़ेगा, तो फिर उसके लिए तो काफ़ी ज़्यादा मतलब खर्चा करना पड़ेगा, यही ना?
जी
और यहाँ पे अगर देखा जाए तो रिटेलर को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पैसे कमीशन नहीं दिए जाते हैं उस हिसाब से अगर देखा जाए।
जी जी जी
यहाँ पे जो ऊपर के लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा पैसा कमाते हैं, लेकिन अगर रिटेलर और प्रमोटर की बात करें तो ये बस काम करते हैं, लेकिन पैसा इनके हाथ में ज़्यादा नहीं आता है।
जी
तो इसी वजह से मैं ये सवाल मैंने आपसे किया था कि अब मतलब बताइए क्या रिटेलर और प्रमोटर Sim activation करेंगे?
हाँ, मैंने आपको बताया रिटेलर तो करेंगे ही, क्योंकि रिटेलर के पास सभी सुविधाएं उपलब्ध होती हैं। और रही रही बात प्रमोटर की, जो पुराने प्रमोटर हैं उनके कुछ पुराने प्रमोटरों के पास जो है ये डिवाइसें उपलब्ध हैं। यदि जियो के प्रमोटर हैं तो उस दौरान के यदि पुराने प्रमोटर हैं तो उनके पास डिवाइस उपलब्ध होंगी। ऐसा नहीं है कि डिस्ट्रीब्यूटर के पास डिवाइस ना हो, कुछ ऐसे भी पुराने डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं कि जिनके पास डिवाइस होती हैं, लेकिन कुछ ऐसे प्रमोटर होते हैं कि जो डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट छोड़ देते हैं और नई डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट किसी अदर बंदे के पास चला जाता है, तो उनके पास ये सर्विस उपलब्ध नहीं होती। जो लॉन्ग टाइम यानी पुराने टाइम से डिस्ट्रीब्यूटर बने हुए हैं और उनके पास ही उनकी, जैसे मान लीजिए एयरटेल के पुराने पुराने टाइम से वो डिस्ट्रीब्यूटर बने हुए हैं, उनके पास सभी सुविधाएं उपलब्ध हैं, तो वहाँ पर जो है वो अपनी जितनी भी उनके पास डिवाइस होती है वो उनको जो है ऐसे ही नहीं छोड़ देते, उठा के रख देते हैं, क्योंकि वो भविष्य में कभी भी काम आ सकती हैं या वो मार्केट में अपने रिटेलरों को सेल करनी हो। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर रिटेलर के पास तो सभी सुविधाएँ उपलब्ध है, क्योंकि मैं एक पुराना रिटेलर हूँ, तो मेरे पास मेरे पास दो डिवाइस थी जहाँ पर जो है मेरी एक गुम हो गई और लेकिन मेरे पास एक ही थ्री अभी भी मौजूद है। अब यहाँ पर बात करें जो नए रिटेलर हैं उनको तो दिक्कत होगी, और यहाँ पर प्रमोटर के लिए भी यही प्रॉब्लम है कि यहाँ पर जितने भी प्रमोटर भाई हैं मार्केट के अंदर, तो यहाँ पर उनको यदि मार्केट में यदि डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू उनको ये सर्विस दी जाती हैं डिवाइस की तो अच्छी बात है, वरना यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि प्रमोटर जो है ज़्यादातर अपने काम को छोड़ देंगे डिवाइस को लेकर।
तो मतलब अब <laughs> रिटेलर और प्रमोटर ज़्यादातर Sim activation वाला काम छोड़ेंगे, यही ना?
जी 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 जी
जी, हमको भी यही लग रहा था, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी लोग, मतलब आपकी वीडियो को मैंने देखा था तो वहाँ पे काफ़ी लोग का यही सवाल था कि अब ये काम करने लायक नहीं है, अब हम ये काम नहीं करेंगे, ऐसा बहुत सारे सवाल आ रहे थे आपके पास।
हाँ हाँ, मैंने देखा था कमेंटों में कोई बताया था, बहुत लोगों ने पूछा कि सर मेरे पास मंत्रा का डिवाइस है, क्या मैं जियो में एक्टिवेशन कर सकता हूँ? तो यहाँ पर मैंने सोचा है कि इनके ऊपर भी मैं वीडियो ज़रूर बनाऊँ कि यदि कोई कस्टमर जी यानी कोई रिटेलर यदि एयरटेल का Sim चालू करेगा तो उसे किन किन डिवाइसों की आवश्यकता पड़ेगी, या वो यदि वो रिटेलर के पास जो है जियो की सर्विसें हैं यानी जियो पोज प्लस का रिटेलर है, जियो पोज लाइट का, तो वहाँ पर कौन कौन सी डिवाइस काम करेंगी। तो यहाँ पर मैं जो है सभी के लिए जो है जानकारी वाली वीडियो बनाता रहता हूँ अपने अपने जितने भी जितने भी मेरे रिटेलर भाई हैं।
हाँ, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सर के चैनल को, तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। बाकी अगर आपको यहाँ पे Fingerprint Device कोई भी परचेज़ करना होगा तो मैंने उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो जो भी बढ़िया डिवाइस होगा सर के हिसाब से बताया है सर ने, तो उस हिसाब से जो भी डिवाइस आपके लिए बेहतर होगा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कर दूंगा, तो वहाँ से आप ख़रीद सकते हैं।
तो सर बस इस वाले वीडियो में इतना ही। तो धन्यवाद आपका कीमती टाइम देने के लिए। और इस टाइम पे यहाँ पे बज रहा है साढ़े ग्यारह, हम लोग रात के साढ़े ग्यारह बजे वीडियो शूट कर रहे हैं क्योंकि सर के पास टाइम नहीं रहता है।
ठीक है भाई। कोई नहीं है, जानकारी देने के लिए देखिए हम हर समय तैयार हैं। बस देखिए हम हमारा कोई अपना पर्सनली घर का काम ना हो, जैसे हम खाली होते हैं हम तुम्हारी नहीं भाई, हम सबकी मदद करने के लिए तैयार हैं। तो ठीक है हिमांशु भाई जी, कोई और जानकारी लेनी है तो बताएं।
नहीं नहीं सर, और कोई जानकारी होगी तो फिर आपको बुला लेंगे चैनल पे।
ठीक है ठीक है।
तो सर धन्यवाद सर अपना कीमती समय देने के लिए। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और इसे शेयर भी करिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। और इस तरह के सीरीज़ आपको मिलते रहेंगे हर संडे। मैं कोशिश करूँगा कि यहाँ पे आप जो भी सवाल करते हैं तो उससे रिलेटेड जो भी यूट्यूबर्स हैं तो उनसे कोलैब किया जाए। तो अगर आप इस वीडियो पे ज़्यादा सपोर्ट दिखाते हैं तो यहाँ पे ऐसी वीडियोज़ आती रहेगी हर संडे। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि तभी आपको ऐसी वीडियो देखने के लिए मिलेगी। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। बाय।